आज आप लोग का चैमिस्ट्री के क्लास नाइंज चेप्टर नबर बन नुमेरिकल 4 और 5 में चाहूंदी नुमेरिकल नुमेरिकल 4 का माले डिमेनिक बी पार्ट था उन्होंने पूछा है कि माले पास किती नबर उस मॉलेक्व से 20 ग्राम ऑफ नाइट्री के स्विडियो आपके पास अगर हम यहां दिखा जाए तो मास अपस्टान्स उन्होंने हमें डेटा में ही दिया वे 20 ग्राम और हम इसका मोलर मास फाइंड़ाओ करने के लिए सबसे बढ़े मैं पजा होना चाहिए कि माले पास अटॉमिक मास कितने ही अलिमेंट की हाड्योजित का अटॉमिक मास रहा होता है नाइटोजित का 14 ऑक्सीजिन का 16 और माल पस अटॉमिक नंबर यहां पर इसका 3 है तो हम oxygen को अपर atomic number के साथ उसके multiply कर देंगे पिर जितना इसका answer आएगा उससे बाकी साथ data में sum up कर देंगे 1 प्लस 14 प्लस 16 multiply by 3 is equal to 63 gram per mole number of moles का हमने फ़रे formula पुट करना है जो कि अपता है mass of substance over molar mass of substance mass of substance के पास है 20 gram molar mass of के पास है 63 gram per mole gram gram से कट जाएगा units को आपने solve करना है units के solve करने के बाद जो आप calculator में यह वाली पुट करेंगा आपके पास answer आएगा 3.175 moles यहां के बाद से number of moles अब हमने number of moles find out करने के बाद यहां पर formula पुट करना है क्योंकि basically हम इने question में पुच्छा गया है number of molecules कितने है nitric acid के multiply by avogadros number हमें पतर है यहां पर इस साइट पर लिखी भी रहती हूँ कि avogadros number बेसे कले वाइपस के वाली होती है 6.02 multiply by 10 to raise power 23 यह वाइपस है avogadros number तो वाइपस number of moles 3.175 है अगर वाइपस पॉइंट को इदर रुखाके रहे जती हूँ तो हमारे पास scientific multiplication के साब से 0.3175 multiply by 6.02 multiply by 10 to raise power 23 यह वाइपस आपके पास avogadros number की value है इन तोनों को जब आप solve करेंगे power आपके पास 10 to raise power 23 ही रहेगी और इन तोनों को solve करने के बाद आपके पास जो आंसर आएका हूँ आएका 1.92 multiply by 10 to raise power 23 molecules sorry 1.91 multiply by 10 to raise power 23 molecules इसका प्लगे है अब आज अपने नेक्स्ट पार्ट पर जो के सी पार्ट के लिए आपको find out रहना है 30 g of glucose 30 g of glucose find out करने के लिए पहले हम यहां पर हमारे पास है मास अप सब्स्टांस है वर अविलेबल है 30 g मैं इसी राट आम में तो इसी changes कर रही हूं और glucose हमारे पास है C6H12O6 अगर हम इनके atomic masses को देखें तो हमारे पास इनके atomic masses के according carbon के atomic mass होता है 12 hydrogen का atomic mass होता है 1 oxygen का atomic mass होता है 16 carbon 12 अब आपने इनकी number of atoms दीखने है number of atoms देखेंगे carbon का atomic mass क्या है 12 number of atoms कि इतने मजूद है 6 12 multiply by 6 hydrogen का atomic mass क्या है 1 number of atoms 12 oxygen का atomic mass क्या है 16 multiply by number of atoms आके हादिया 6 इन अब आपने 12 को 6 से multiply करना है अगर आप ग्राम पर मोल इस तरह लिखते हैं तो फिर इसका अतलब है कि यह वाली आपके number of atoms पाइंट आउट करने के लिए और मॉलर मासफ सब्स्टांस और मॉलर मासफ सब्स्टांस 0.1667 moles अब हमने यहां पर number of moles of glucose फाइंड आउट करने है C6H12O6 आपके पास जितने भी number of moles ती हैं यहां बाइपस दी हैं 0.1667 moles हमने यहां पर molecules भी glucose के फाइंड आउट करने थे तो हम यहां पर statement में number of molecules glucose फाइब फाइब यही चीज़ आजएगी डेटा में पास चेंज हो जाएगा आपके पास 0.1667 multiply by फाइब काइब ग्रोस नंबर है 6.02 multiply by 12 to respond 23 अब आपके जितनी भी values हैं इनका आप multiply कर दें विश्ट आप इस power को multiply ना खेरें क्योंकि पावर आपके पास 23 में ही आनी है विश्ट हमने number of molecules find out करने हैं इन दोह पर जिब हम multiply करेंगे आपस में तो हमारे पास answer आएगा 1.00 multiply 10 to respond 23 molecules इतने molecules आपके पास मुझूर रखते हैं एक ब्लोकोस के अंदर यह आपनों का question number 4 कर नमारे कर complete होगा नेक्स्ट हम आजएते हैं question number 5 में भी उन्हाने हमसे रही जीज़ पूची हुई है method अक्रीब हमारा same है हमने question number 5 में number of eyes find करने है number of molecules की जगा पे number of eyes find करने के लिए भी सेम मारा यह ही method होगा हम यहां पर पर इस टेटा को पुड़ा तुनियर कर लेते हैं आपको नारे statement में दिया हुआ है कि हमने find out करना है 10 gram of aluminium triglorate यहां पर पर पास mass of ALCl3 यहां इदर लिख सकते हैं गिवन mass of substance mass of substance यह ALCl3 को इसे तीन चीज़ों में से लिख सकते हैं आपके पास आजएगा 10 gram पिर हम दिसका molar mass find out करना है molar mass of aluminium triglorate अलुमिनियम का molar mass हमाइब पास होता है 27 क्लोरिल का माइब पास atomic mass होता है 35.5 को हमने 35.5 के साथ multiply कर प्लस करना है लेकिं यहां पर नंबर मॉलर मास आजएगा 133.5 ग्राम पर मॉलर मजब सब्स्टांस अब हमने इसी फारमले के अंदर नंबर अपर इसको पुट करना है तो हमारे को पर सूंहाँ कर जाएगा लगा है कि अगर को जब आप नंबर मोस के अंदर था इसका माला पुट करेंगे माला सब्स्टांस और मुलर मास्ट सब्स्टांस तो हमारे पास यहां पर मास्ट तो ना अंसर आएका इस वकद हमारे पास में आपर आंसर आ रहा है आंसर टैन ओवर 133.5 को हांस पर डिवाइट करेंगे तो हमारे पास बिसीकली इसमें आंसर आ रहा जाएगे जीरो पॉइंट संथिंग जीरो पॉइंट 749 मोल फिर उसके पार हमें इसमें नंबर ओफ आइंस फाइंड आउट करना है नंबर ओफ आइंस ओफ इसके लिए मैं पास वही फाम्मुला लगेगा नंबर ओफ मूल मुल्ख बाइबाइब आवगेड्रो नंबर जीरो पॉइंट 740 मुल्टिप्लाइबाइब 6.02 मुल्टिप्लाइबाइब 1020 पार 23 इनको जब हम सॉल्फ करेंगे तो माले पास जो भी आशर आएगा आपके पास नंबर ओफ आइंस में ही आएगा माल पास 1020 पा 23 इनको जब आजएगा 6.02 को 0.740 से मुल्टिप्लाइब करेंगे तो 4.45 मुल्टिप्लाइब 4.45 मुल्टिप्लाइब 4.45 मुल्टिप्लाइब आएगा आपके पास आशर आजएगा अल-C-L-3 इनको नेक्स तू पास भी माल पास जेम एज़टेश की होगे मुलर मास पाइंड आउट करना है